क्या आप भी अपने बालों को बिना मेहनत के बिल्कुल लंबा, काला, घना, मोटा, सिल्की, शाइनी, स्मूथ बनाना चाहते हैं? तो आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए है। अगर आपके बाल पर किसी भी तरह का प्रॉब्लम चल रहा है, चाहे वो हेयर फॉल का प्रॉब्लम है या फिर बाल नहीं बढ़ रहे हैं या फिर स्कैल्प पर टकलापन आते जा रहा है, गंजापन के शिकार आप होते जा रहे हैं एंड जब भी आप कंघी कर रहे हैं तो बाल बहुत ज़्यादा गिर रहे हैं, दो मुँहे बालों का प्रॉब्लम आ गया है या फिर हेयर में हैवीनेस नहीं है, तो आप इस रेमेडी को यूज़ कर लेना। यकीन मानिए friends, first and second remedy use करते करते आपके बाल काफ़ी हद तक परफेक्ट हो जाएंगे। बालों का झड़ना जो चल रहा है ना, जो कंघी में भर भर के आ जाते हैं, तो वो बालों का झड़ना बहुत हद तक कंट्रोल में आ जाएगा। बाल बहुत तेज़ी से लंबे भी होंगे एंड बहुत तेज़ी से काले भी होंगे। जी हाँ, ये बालों को काला बनाने में भी बहुत ज़्यादा मदद करता है एंड ये आपके बालों में इतना अच्छा सा चमक ऐड करेगा, मैं आपको क्या ही एक्सप्लेन करूँ। जब आप इसे यूज़ करेंगे ना तो आपको खुद ही आइडिया हो जाएगा कि हाँ यार, मतलब ये तो मैजिक ही हो गया। इतना ज़्यादा इफेक्टिव तो हमें कोई भी रेमेडी से नहीं मिला है। ये जो रेमेडी है ना, स्पेशली गंजे सिर पर नए बाल उगाने के लिए बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। चाहे जितना ज़्यादा भी आपके बाल झड़ चुके हैं, बिल्कुल टकलापन आ गया है, फिर भी ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। फ्रेंड्स, आपने मिनोक्सिडिल का नाम तो सुना ही होगा, ऑब्वियसली आपने यूज़ भी करके देखा होगा, तो वो हमारे नए बालों को उगाने के लिए ना इफेक्टिव होता है। बट ये जो रेमेडी मैं आपको शेयर कर रही हूँ ना, ये मिनोक्सिडिल को भी टक्कर देने वाला है। फ्रेंड्स, मेरी एक कज़न सिस्टर थी जो कि मतलब गाँव से मैं हूँ ना, तो गाँव की ही है एंड उन्होंने बहुत सारे ट्रीटमेंट भी ले लिए थे क्योंकि उनके बाल बहुत तेज़ी से झड़ रहे थे एंड बाल बिल्कुल भी लंबे ही नहीं हो रहे थे, सिर्फ गर्दन तक उनके बाल रहते थे, कभी लंबे ही नहीं होते थे। तो मैंने उन्हें सजेस्ट किया यही रेमेडी एंड यकीन मानिए फ्रेंड्स, सिर्फ दो या तीन मंथ उन्होंने ये यूज़ किया एंड उसके बाद मतलब मेरे बताए हुए तरीके से यूज़ किया एंड उसके बाद अभी उनके बाल बहुत ज़्यादा लंबे हो गए हैं। तो फ्रेंड्स, इसे कैसे बनाना है, कैसे यूज़ करना है, इन सारे चीज़ों पर हम डिस्कस करेंगे। बस आपको क्या करना है, वीडियो लाइक कर देना है एंड अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फ्रेंड्स, मैं ये कभी बोलती नहीं हूँ बट आज बोल रही हूँ, ठीक है। तो एक्चुअली इस रेमेडी में हमें ऑयल यूज़ करना होगा। फ्रेंड्स, अगर आपको ऑयल सूटेबल नहीं होते हैं, फिर ऑयल आप बिल्कुल भी अप्लाई नहीं करना चाहते हैं ना, तो भी आप इस वीडियो को देखिए एंड ऑयल अप्लाई करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि ऑयल अप्लाई करना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। क्योंकि अगर ऑयल अप्लाई नहीं करते हैं ना तो हमारे बाल बहुत ज़्यादा रफ हो जाते हैं। तो इसके लिए मैं सरसों का तेल यूज़ कर रही हूँ, ठीक है। आपके लिए जो भी सूटेबल होता है, चाहे नारियल का तेल हो या फिर तिल का तेल या जैतून का तेल, जो भी आपके लिए सूटेबल हो रहा है वो आप यहाँ पर ले लीजिए अपने हेयर लेंथ के अकॉर्डिंग। दूसरा इंग्रेडिएंट हमें चाहिए होगा सौंफ। फ्रेंड्स, सौंफ जो है ना, ये जितना ज़्यादा डाइजेशन में मदद करता है उससे कहीं गुना ज़्यादा ब्यूटिफिकेशन में मदद करता है, चाहे वो स्किन के मामले में हो या फिर हेयर के मामले में। इसमें पैंटोथेनिक एसिड नाम का एक केमिकल कंपाउंड होता है जो कि हमारे hair growth को बहुत फास्ट करता है। तो आपको सौंफ बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, सबके घरों में अवेलेबल होता ही है। अब अगला इंग्रेडिएंट हमें चाहिए होगा तेज़पत्ता। फ्रेंड्स, अगर आपके पास ताज़े तेज़पत्ते मौजूद हैं तो आप वो यूज़ कीजिए, उससे ज़्यादा बेस्ट हो ही नहीं सकता है। बट नहीं है तो ड्राई फॉर्म में आप यूज़ कर सकते हैं। ये हमारे हेयर में बाउंसीनेस ऐड करने का काम करता है एंड हेयर को रिपेयर करने का भी काम करता है, ठीक है। बस आपको इसे बहुत ज़्यादा मात्रा में यूज़ नहीं करना है, सिर्फ एक या दो तेज़पत्ता यहाँ पर ऐड कीजिए, ठीक है। छोटे छोटे टुकड़ों में फाड़ लीजिए एंड उसके बाद यहाँ पर डाल दीजिए।
अब अगला इंग्रेडिएंट आपको चाहिए होगा हिबिस्कस पाउडर। अगर फ्रेश है तो बेस्ट है, नहीं है तो आप पाउडर फॉर्म में यूज़ कर सकते हैं। अब लास्ट इंग्रेडिएंट हमें चाहिए होगा मेथी सीड्स। फ्रेंड्स, मेथी सीड्स अगर आपके पास हैं तो आप इसे मिक्सी के जार में डालिए, बिना पानी ऐड किए उसे अच्छे से पीस लीजिए, पाउडर फॉर्म में तैयार कर लीजिए, छान करके आपको यूज़ करना है, ठीक है। बट मेरे पास पहले से ही मौजूद थे जो मार्केट बेस्ड होते हैं पैकेट में, वही मैंने परचेज़ किया था, तो उसी को मैं यहाँ पर आधा चम्मच के करीब यूज़ कर रही हूँ। आपको जितना ज़्यादा मात्रा में आप लेना चाहते हैं ले सकते हैं, बस आपको तेज पत्ता जो है ना वो एक या दो ही यूज़ करना है, बाकी सारे चीज़ों का मात्रा आप घटा सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। अब इसे बिल्कुल अच्छे से आपको मिक्स करना है। अब हमें एक लास्ट इंग्रेडिएंट, मैंने पहले ही लास्ट बोला था बट अब भी एक लास्ट इंग्रेडिएंट बचा हुआ है, ये आपको स्किप नहीं करना है, बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, वो है जैतून का तेल। फ्रेंड्स, जैतून का तेल जो होता है ना वो हमारे मतलब इसमें एक ऐसा प्रॉपर्टी होता है कि स्कैल्प के डीप लेयर तक कोई भी न्यूट्रिएंट्स को पहुंचाने का काम करता है। तो सिंपली आप आधा चम्मच के करीब जैतून का तेल डाल दीजिए एंड उसके बाद अब हमें इसे डबल बॉइलिंग मेथड से कम से कम पंद्रह से बीस मिनट के लिए पकाना है। बस आपको इसे डायरेक्टली नहीं पकाना है। दूसरा ऑप्शन है कि आप इसे तेज़ धूप में रख सकते हैं, अगले दिन से इसे यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं डबल बॉइलिंग मेथड से इसे प्रिपेयर कर रही हूँ, आप भी सिंपली यही फॉलो कर लो, ये बहुत जल्दी तैयार हो जाएगा, सिर्फ बीस मिनट आपको टाइम देना है। एंड इसके बाद आप इसे छान लीजिए। ये जो आपको ब्लैक कलर में ऑयल नज़र आ रहा है ना, ये आपके बालों में जादू करने वाला है। जी हाँ, मतलब जादू मैजिक से कम नहीं होगा। बस आपको इसे कैसे अप्लाई करना है इसके बारे में आपको बता देती हूँ, ठीक है। सबसे पहले आप अच्छे से अपने बालों को अच्छे से कॉम कर लीजिए एंड उसके बाद अपने पूरे लेंथ पर, पूरे स्कैल्प पर अच्छे से अप्लाई कीजिए। फ्रेंड्स, आपको हेवी ऑयलिंग नहीं करना है, आप इस ऑयल को स्टोर भी करके रख सकते हैं, तो ये नहीं कि ऑयल मतलब वेस्ट जा रहा है तो हम पूरा का पूरा ही अप्लाई कर लेते हैं, ऐसा नहीं, जितना ज़रूरत है सिर्फ उतना ही आप अप्लाई कीजिए एंड उसके बाद कम से कम पाँच से छः घंटा के लिए ऐसे ही छोड़ दीजिए। फिर अपना फेवरेट शैम्पू जो है उससे हेयर वॉश कर लीजिए। यकीन मानिए फ्रेंड्स, फास्ट एप्लीकेशन के बाद ही आप देखेंगे कि आपके जो हेयर फॉल का प्रॉब्लम चल रहा था ना वो काफ़ी हद तक कंट्रोल में आ गया है एंड आपके बाल बिल्कुल परफेक्ट होने लगे हैं। तो वीक में सिंपली सिर्फ एक बार ही यूज़ कर लो, ये काफ़ी है आपके बालों को परफेक्ट बनाने के लिए। एंड ये नहीं कि हम एक बार यूज़ किए एंड उसके बाद हम इसे छोड़ दिए तो आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट नहीं मिलेगा। जब तक कि आपके बाल परफेक्ट नहीं हो जाते हैं तब तक आप इस रेमेडी को यूज़ कीजिए, बहुत जल्द आपके बाल ना मतलब सब पूछेंगे कि यार आपने क्या किया, तो फिर बता देना। तो फ्रेंड्स, I think मैंने सारा चीज़ आपको क्लियरली बता दिया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।